नमस्कार दोस्तों, मैं आज आपको ऐसे वेबसाइट के बारे में बताऊंगा जो आप इंडिया के किसी भी स्टेट के खिलाफ complain कर सकते हैं। अगर आपके साथ कोई भी प्रॉब्लम हुई है, चाहे वो प्रॉब्लम किसी समूह का है, चाहे वो प्रॉब्लम किसी एक परिवार का हो, चाहे वो प्रॉब्लम आपको किसी अधिकारी के द्वारा दी गई हो, चाहे वो प्रॉब्लम आपका scholarship से संबंधित हो, किसी भी तरह का प्रॉब्लम है, कॉलेज से लेकर स्कूल से लेकर यहाँ तक सड़क से लेकर हर चीज़ की समस्या का वहाँ समाधान किया जाता है। तो चलिए मैं आपको बताने जा रहा हूँ pg portal के बारे में, और मैं इस पर बाकायदा आपको आईडी बनाकर दिखाऊंगा और आपको complain करके भी दिखाऊंगा। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छा लगा तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और आई बेल को जरूर दबा लीजिएगा। वीडियो को अपने मित्रों में जरूर शेयर कीजिएगा। जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। तो चलिए हम चलते हैं pg portal की ओर। तो दोस्तों चलिए हम जानते हैं कि pg portal पर आईडी कैसे बनाएं और अपना complain हाई से हाई लेवल के अधिकारी के पास कैसे करें। pg portal के माध्यम से आप स्टेट गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ भी उस पर complain कर सकते हैं। तो सिंपल सा गूगल पर हम यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर हम लिखेंगे pg portal। यहाँ पर देखिए जो हम लिखेंगे तो यहाँ पर देखिए pgportal.gov.in आ गया है। यहाँ पर हम क्लिक करेंगे। यहाँ पर आईडी आप ध्यान से देख लीजिए, यही आपको सर्च करना है pgportal.gov.in। इसके बाद से आप देखेंगे यहाँ पर तो साइन इन का ऑप्शन आता है, कुछ इस तरह का इंटरफेस खुल के आएगा आपका पेज पर। और यहाँ स्क्रॉल करके आप जाएंगे नीचे तो यहाँ देखिए रजिस्ट्रेशन एंड लॉगिन का ऑप्शन दिया है, इस पर आप क्लिक कीजिएगा। और यहाँ पर क्लिक करने के बाद से आपके पास अगर आप पहले से आईडी बनाए हुए हैं तो आपको यहाँ पर फिलअप करना है। तो मैं बना चुका हूँ लेकिन आपको मैं बना के दिखा देता हूँ। तो देखिए यहाँ पर click here to sign up कर रहा है, यहाँ पर क्लिक करेंगे। इसके बाद से हम अपने यहाँ पर नाम फिलअप करेंगे, आप मेल हैं वो फिलअप करेंगे, एड्रेस फिलअप करेंगे, सब लोकलिटी आपका है वो फिलअप करेंगे। उसके बाद से आप कंट्री चूज करेंगे, स्टेट आपका जो भी है यहाँ पर स्क्रॉल करने नीचे आएंगे वो चूज करेंगे। फिर से आपका डिस्ट्रिक्ट जो है स्टेट का वो सिलेक्ट करेंगे, पिन कोड अपने डिस्ट्रिक्ट का क्षेत्र का जो है वो डालेंगे, ईमेल आईडी और आपके फैमिली में कोई एक्स सर्विस मैन है तो यस कर देंगे, नहीं नो। सिक्योरिटी डाल कर आप सेव नाउ पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद से आपका यहाँ पर आईडी क्रिएट हो जाएगा। वेरीफाई के लिए आपके मेल पर एक ओटीपी जाता है, वहाँ से आप लॉगिन होके आराम से यहाँ पर अपना न्यू पासवर्ड और आईडी बना लेंगे। इसके बाद से मैं चलिए अब आप लॉगिन होके आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर हम आएंगे तो यहाँ पर देखिए आपका यहाँ पर एक मोबाइल नंबर से भी लॉगिन हो सकते हैं या आपके पास यूजर जो नेम आप ईमेल आईडी डाले होंगे उससे लॉगिन हो सकते हैं। तो यहाँ आप क्लिक करेंगे। इसके बाद से हम सिक्योरिटी कोड पर जो सिक्योरिटी कोड यहाँ पर दिखा रहा है इसको हम लेंगे। यहाँ पर इसको डालने के बाद से हम लॉगिन पर क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद से देखिए मैं दो complain किया हूँ और मैं इसका एक स्क्रीनशॉट भी आप लोग को भेजा था व्हाट्सएप ग्रुप में। ऐसे शो होगा। अगर आप नए होंगे तो आपका यहाँ पर कुछ टोटल ग्रीवेंस रजिस्टर में कुछ नहीं शो होगा, नंबर ऑफ ग्रीवेंस पेंडिंग कुछ नहीं शो होगा। तो यहाँ पर जीरो जीरो होगा। जैसे देखिए यहाँ पर भी मेरा फाइनल नहीं हुआ या जीरो शो हो रहा है। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, कैसे आप complain करेंगे। देखिए यहाँ पर मेरा नाम भी शो हो रहा है।
यहाँ पर देखिए डैशबोर्ड लिखा है, डैशबोर्ड का नीचे आपको प्लस आइकन शो हो रहा होगा, इस पर आप क्लिक करेंगे। इसके बाद से क्लिक करने के बाद से थोड़ा समय लगता है, स्क्रॉल करके नीचे आएंगे। देखिए यहाँ पर ऐसा कुछ पेज खुल के आया, टर्म एंड कंडीशन लिखा है। यहाँ पर देखिए किस चीज़ का आप अपील नहीं कर सकते हैं, अगर आरटीआई मैटर है तो नहीं कर सकते हैं, कोर्ट रिलेटेड है तो नहीं कर सकते हैं, अगर आपका रिलीजियस मैटर है तो नहीं कर सकते हैं। आप इस चीज़ से जुड़े हुए हैं इस पांचों टॉपिक से तो आप complain नहीं कर सकते हैं। तो हम लोग का तो scholarship का मैटर, तो I agree click करेंगे और सबमिटेड नाउ पर क्लिक कर देंगे। यहाँ करने के बाद से देखिए इतना सारा complain करने का ऑप्शन आता है। अगर पोस्ट ऑफिस से जुड़ा मामला है, टेलीकॉम से है, बैंकिंग से है, इंश्योरेंस से है, स्कूल से है, रोड ट्रांसपोर्ट से अगर लगता है कि कोई रोड गलत बन रहा है, वहाँ पर भी आप गवर्नमेंट के ख़िलाफ़, स्टेट गवर्नमेंट के ख़िलाफ़ एक्शन ले सकते हैं, अपनी अपील कर सकते हैं। अब यहाँ पर हम अदर पर क्लिक करेंगे क्योंकि हमारा मैटर इसमें नहीं शो हो रहा है। और इसमें एक चीज़ और देख लीजिए, हाउस एंड अर्बन अफेयर्स। अगर अगर आपकी हाउसिंग की कोई दिक्कत है, आपके यहाँ कोई हाउस बनवाने से रोक रहा है, तब भी एजुकेशन से भी आप complain कर सकते हैं संबंधित, लेबर से लेकर हर चीज़ के यहाँ पर complain करने की सुविधा दिया हुआ है। तो अदर पर हम क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद हम स्क्रॉल करके नीचे आएंगे। देखिए यहाँ पर मेरा नाम आ गया जो मैं भरा था, सारी चीज़ें मेरी यहाँ पर आ चुकी है। और यहाँ पर एक आप अल्टरनेट नंबर भी डाल सकते हैं। तो मैं फ़िलहाल यहाँ पर फिलअप कर दूँगा। मैं एक आपको डेमो दिखा रहा हूँ क्योंकि मैं complain कर चुका हूँ। आप सब भी कीजिए जिनका जिनका है। अब यहाँ पर देखिए कह रहा है कि आपका मामला कहाँ से जुड़ा हुआ है, तो हमारा जो है स्टेट गवर्नमेंट से, तो हम स्टेट गवर्नमेंट सेलेक्ट करेंगे। और यहाँ पर हम मिनिस्ट्री ऑफ डिपार्टमेंट सेलेक्ट करेंगे तो उत्तर प्रदेश है। तो यहाँ पर देखिए गवर्नमेंट ऑफ उत्तर प्रदेश। अब ये करने के बाद से ये क्या जो मैटर है कोविड से संबंधित है, नो नहीं है। अब यहाँ पर आप अपनी समस्या जो है एक एप्लीकेशन जैसे लिखते हैं, यहाँ पर आप लिख देंगे, मान लीजिए मैं राममिलन विश्वकर्मा, जैसे आप एप्लीकेशन लिखते हैं वो ऑनलाइन आपको यहाँ पर लिखना है, सबमिट करना है। अगर आपको नहीं लिखना आता है तो मैं आपको अपने व्हाट्सएप ग्रुप में सेंड किया हूँ कई बार, वहाँ से आप देख लीजिए। अगर आप बोलेंगे तो मैं आपको दे दूँगा व्हाट्सएप ग्रुप या Telegram group में। इसके बाद से अगर इससे पहले आप complain किए हैं तो रेफरेंस नंबर डाल दीजिएगा, रेफरेंस नंबर का डेट आता है वो डाल दीजिएगा। तो फ़िलहाल आपने कोई complain तो किया नहीं है, तो यहाँ पर पूरा आपने जो भी है समस्या है, जैसे ट्रांजैक्शन फेल्ड हुआ है, चाहे आपका अभी जो है रिजल्ट not declare है या एनबीए ग्रेडिंग है या ब्लॉक है, किसी भी कास्ट के हैं, आप यहाँ पर पूरा अपना डिटेल लिख कर यहाँ पर देखिए लगभग चार हज़ार कैरेक्टर का लिखने का आता है, आप लिख सकते हैं। उसके बाद से यहाँ पर अटैच फाइल लगाने का रहा, जैसे मान लीजिए चूज फाइल आप करेंगे यहाँ पर क्लिक। मैं आपको एक फ़ाइल लगा के दिखाता हूँ जिसमें मैं बताता हूँ आपको क्या क्या पीडीएफ में बना के लगाना चाहिए। तो मान लीजिए मेरे पास एक पीडीएफ है मेरा, और मैं स्क्रॉल करके नीचे जाता हूँ और यहाँ पर देखिए मेरा scholarship देखिए प्रूफ है, मैं लगाया इसमें क्या क्या होना चाहिए आपके पीडीएफ फाइल में, आपका जो वर्तमान का scholarship स्टेटस है वो होना चाहिए। उसके बाद से आपने जो scholarship फॉर्म डाला ओरिजिनल वाला वो होना चाहिए, उसका फुल जो आपका पूरा पूरा फॉर्म होना चाहिए, कोई शॉर्ट फॉर्म नहीं होनी चाहिए जितना आपने भरा है सही से। उसके साथ साथ अगर मार्कशीट आपके पास उपलब्ध है पिछला तो वो लगा लीजिएगा। एक एप्लीकेशन आपने अभी तक जहाँ जहाँ दौड़ा है, जहाँ जहाँ एप्लीकेशन दिया है उसके बारे में एक एप्लीकेशन लिख के इसमें अटैच कर दीजिएगा। ये चार डॉक्यूमेंट आपका इंपॉर्टेंट है जो लगा के आप रखिएगा। इसके बाद से आप अटैच नाउ पर जब क्लिक करेंगे तो आपका फाइल यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगा। देखिए मैं आपको करके दिखाता हूँ। मान लीजिए मैंने यहाँ क्लिक किया, कुछ समय लगेगा। तीन एम बी का मेरी ये फाइल है, जबकि यहाँ पर जो मैक्सिमम दिया है चार एम बी तक, तो चार एम बी तक। उसके बाद हम इंटर सिक्योरिटी कोड पर फिलअप करेंगे। उसके बाद से आप ये कोड डाल कर सबमिट नाउ पर क्लिक कर देंगे तो आपका जो है डॉक्यूमेंट सबमिट हो जाएगा। चलिए मैं आपको दिखा देता हूँ जो मैं अभी तक सबमिट किया हूँ उसका अंडर प्रोसेस चल रहा है, कहाँ गया, किसके पास गया, पूरा डिटेल आता है, आप किससे बात कर सकते हो, वो सारी डिटेल देगा। तो यहाँ यहाँ हम बैक होंगे तो ये तो आप जान गए। बैक होने के बाद से बाहर आएंगे। जब आपका सबमिट हो जाता है तो कहाँ से चेक कर सकते हैं ये बता देता। तो देखिए यहाँ टोटल ग्रीवेंस आप रजिस्टर है, इस पर क्लिक करेंगे। अब क्लिक करने के बाद से थोड़ा वेट लगेगा। अब देखिए यहाँ पर आप आएंगे, यहाँ पर देखिए मैं दो complain किया हूँ। पहला complain देखिए यहाँ पर अंडर प्रोसेस शो हो रहा है। अगर आपको ये पता करना है कि ये किसके पास गया है मेरा डॉक्यूमेंट, तो यहाँ पर क्लिक करेंगे हम। उसके बाद से क्लिक करने के बाद हम स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो देखिए पूरा पैराग्राफ आप देख लीजिए मैं लिखा हूँ, और इसमें मैं आप सभी के बारे में भी लिखा हूँ और, और सारे स्टूडेंटों की मांग किया हूँ। और यहाँ पर देखिए मेरा एक डॉक्यूमेंट लगा हुआ है पीडीएफ का, और यहाँ अंडर प्रोसेस लिख रहा है, किसके अंदर गया देखिए। देखिए यहाँ पर ऑफिसर नेम दिया है श्री भास्कर पांडे, और यहाँ पर ज्वाइंट सेक्रेटरी हैं। कंटेक्ट एड्रेस इनका दिया है, इनका ईमेल आईडी दिया है, कंटेक्ट नंबर, मतलब इनसे आप मेल भी कर सकते हैं अपनी समस्या को यहाँ से निकाल के, और इनसे बात भी कर सकते हैं। तो पूरा डिटेल हो गया है। pg portal पर आप complain करेंगे, ये पूरा इंटरनेशनल मामला यहाँ देखा जाता है। अगर आप सेकेंड बार आप complain कर रहे थे, देखिए यहाँ पर जो नंबर दिया आपको, यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर ये डालना होता है, जो आपने जो डेट ऑफ रिसिप्ट दिया है चौदह सात दो हज़ार इक्कीस को, ये दूसरे complain में डालना होता है, जैसे मैं दिखाया हूँ आपको वहाँ पर कि अगर सेकेंड बार आप complain करते हैं तो ये पूरा आप देख लीजिए, यहाँ पर पूरा डिटेल है। आप ऐसे ही वहाँ पर चार हज़ार कैरेक्टर में एप्लीकेशन को सबमिट करेंगे जो आपकी समस्या है। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। आपको वीडियो कैसा लगा comment करके ज़रूर बताइएगा, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद। जय हिंद।